तृणमूल कांग्रेस की सांसद महुआ मोइत्रा के खिलाफ गंभीर आरोप लगे हैं। आरोप है कि पैसा लेकर उन्होंने संसद में प्रश्न किया। आरोप है कि उन्होंने अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड जो एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को मिलता है कॉन्फिडेंशियली, उसको उन्होंने शेयर कर दिया। आरोप है कि अडानी और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को टारगेट करने के लिए उन्होंने अडानी के बारे में प्रश्न किया। तो करंट अफेयर्स का विषय है और प्योर एकेडमिक विषय पर यह चर्चा है। दो नवंबर आज है और आज लोकसभा की आचार समिति यानी Ethics Committee ने संसद में प्रश्न पूछने यानी कैश फॉर क्वेरी, इस आरोप में, रिश्वत लेने के आरोप में तृणमूल कांग्रेस सांसद महुआ मोइत्रा पर उनके आरोपों की जांच की है। तो ये इंपॉर्टेंट बात है और आज महुआ मोइत्रा Ethics Committee के सामने पेश हुई हैं। दो घंटे तक आईटी, विदेश और गृह मंत्रालय की रिपोर्ट को पहले एथिक्स ने जांचा था और जांचने के बाद इस नतीजे पर पहुंचा कि अब जो प्रथम दृष्टया बातें आ रही हैं उसके आधार पर मोहिया महुआ मोइत्रा को बुलाना जरूरी है। महुआ आज दो नवंबर को डेढ़ घंटे तक Ethics Committee के सामने अपने पक्ष को रखा और जो Ethics Committee है आरोपों की जांच करने और शिकायतकर्ता, गवाहों और आरोपी सांसद यानी महुआ सहित सभी पक्षों से सबूत इकट्ठा करने के लिए कार्रवाई शुरू कर दी है। सवाल है कि महुआ ने खंडन किया है कि उन्होंने कोई भी पैसा लिया। पहली बात, उनको खंडन करना है चूंकि आरोप है। उन्होंने माना है कि उन्होंने बिजनेसमैन दर्शन हीरा नंदानी को अपना संसदीय लॉगिन साझा किया, ये उन्होंने मान लिया है, जबकि यही आरोप सिद्ध हो जाता है। एक एमपी को लॉगिन आईडी मिलता है, पासवर्ड संसद की ओर से, ये कॉन्फिडेंशियल होता है जैसे एटीएम का पासवर्ड होता है, लेकिन इन्होंने शेयर कर दिया, ये बात उन्होंने मान लिया। दर्शन हीरानंदानी को अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड शेयर कर दिया, क्योंकि इसी लॉगिन आईडी के माध्यम से संसद में उन्होंने क्वेश्चन पूछे। क्या क्वेश्चन पूछा? ये क्वेश्चन बेसिकली जो क्वेश्चन बनाने वाला है वो जानता है, और जो पूछे गए महुआ को केवल लॉगिन आईडी उन्होंने शेयर कर दिया, जो क्वेश्चन पूछना है पूछ लो। कहा गया है, ये आरोप है कि दुबई से सैतालीस बार लॉगिन किया गया है। महुआ मोइत्रा का जो लॉगिन आईडी और पासवर्ड है। क्या है मामला, मैं बता दूँ। बीजेपी के एक सांसद हैं निशिकांत दुबे। इन्होंने 15 अक्टूबर को एक चिट्ठी लिखी लोकसभा के अध्यक्ष को और कहा कि पैसे लेकर क्वेश्चन पूछा गया है अडानी के बारे में। तो लोकसभा में हाल के दिनों तक जो इकसठ प्रश्न मोहिया, महुआ मोइत्रा ने पूछे, टोटल इकसठ प्रश्न, उसमें 50 प्रश्न जो थे वो अडानी के बारे में थे। तो ये इंपॉर्टेंट है, यानी महुआ जो है अडानी के बारे में पूरा रिसर्च कर रही थी। तो जो मोइत्रा है, महुआ है, एक समय उनके करीबी देहाद्रई और हीरानंदानी के बीच अडानी एवं प्राइम मिनिस्टर को साधने के लिए ये सब क्वेश्चंस को मैनेज किया और लॉगिन आईडी और पासवर्ड दिया। मामला क्या है, तो जब निशिकांत दुबे ने आरोप लगाया कि जो टीएमसी की महुआ मोइत्रा हैं, उन्होंने संसद में सवाल पूछने के लिए व्यवसायी से रिश्वत का आरोप लगाया। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने आरोपों की जांच के लिए कमेटी गठित कर दी और निशिकांत दुबे ने बिरला को लिखे लेटर में गंभीर विशेषाधिकार के उल्लंघन के और संसद की अवमानना का मामला बताया था। और इसमें कई किरदार हैं। महुआ मोइत्रा हैं जो कि सांसद हैं टीएमसी की ओर से, और उन पर व्यवसायी दर्शन हीरानंदानी से पैसे और गिफ्ट लेकर संसद में सवाल पूछने के आरोप हैं। अब समझिए, पैसे लेकर अगर संसद में कोई सवाल पूछे, जबकि जनहित के सवाल होते हैं, तो क्या स्थिति भारत में हो गई है। और दूसरे इसके किरदार हैं निशिकांत दुबे, ये बीजेपी के हैं और इन्होंने आरोप लगाया है महुआ पर कि उन्होंने पैसे लेकर पूछा है। जय अनंत देहाद्रई हैं, ये महुआ के पूर्व फ्रेंड हैं, इन्हीं के शिकायत के आधार पर निशिकांत ने महुआ पर आरोप लगाए हैं। और हीरानंदानी, दर्शन हीरानंदानी, दर्शन हीरानंदानी ग्रुप के दर्शन हैं और बड़े उद्योग घरानों में शामिल हैं और इस परिवार का स्वास्थ्य और ऊर्जा के क्षेत्र में बहुत निवेश है। और हीरानंदानी ग्रुप के अगले होने वाले सीईओ हैं एडवोकेट जय अनंत देहाद्रई की चिट्ठी के अनुसार दर्शन ने ही मोइत्रा को बड़ी रकम दी थी, यानी हीरानंदानी ने ही मोइत्रा को फोन दी थी। तो ये इंपॉर्टेंट बात है। अब निशिकांत दुबे और जय अनंत जो है देहाद्रई कमेटी के सामने पेश हो चुके हैं और हीरानंदानी ने तमाम दावा किया है। अब क्या हो सकता है, यदि आचार समिति को शिकायत में दम मिलता है तो वह सांसद के खिलाफ सजा की सिफारिश कर सकता है, जिसमें आमतौर पर एक निर्दिष्ट अवधि के लिए सांसद का निलंबन शामिल है। संसद सदन जिसमें वह सांसद है, यानी लोकसभा की है महुआ, अंततः निर्णय करेगा लोकसभा कि जो एथिक्स कमेटी की सिफारिश है उन्हें माना जाए या ना माना जाए, और सजा की प्रकृति क्या हो और कितनी सजा दी जाए, ये लोकसभा अंततः तय करेगा। और लोकसभा कैसे तय करता है? थ्रू वोटिंग। तो ये इंपॉर्टेंट बात है।
यदि आरोपी सांसद को निष्कासित किया जाता है या कोई प्रतिकूल निर्णय लोकसभा देती है सांसद के खिलाफ, तो वह जो हैं आरोपी सांसद वो चुनौती दे सकते हैं अदालत में, और ऐसे निर्णय को अदालत में चुनौती देने का हालांकि आधार बहुत सीमित है। अब असंवैधानिक हो गया, अनकॉन्स्टिट्यूशनल, घोर अवैधता, मैनिफेस्टली इलीगल या प्राकृतिक न्याय से इनकार, यानी उनको कहने का मौका ना मिला, लेकिन ये सब हो रहा है, तो ये इंपॉर्टेंट बात है। 2005 में दोनों सदनों ने यानी लोकसभा और राज्यसभा ने 10 लोकसभा सांसदों और एक राज्यसभा सांसद को निष्कासित करने के प्रस्ताव को पारित किया था। ये 2005 की घटना है, जिन पर पैसे के पैसा लेकर संसद में प्रश्न पूछने के लिए सहमत होने का आरोप था। लोकसभा में प्रस्ताव बंसल समिति की रिपोर्ट पर आधारित था, जो इस मुद्दे की जांच के लिए अध्यक्ष द्वारा गठित एक विशेष समिति थी। राज्यसभा में शिकायत की जांच सदन की आचार समिति द्वारा की गई। निष्कासित सांसदों की मांग थी कि बंसल कमेटी की रिपोर्ट विशेषाधिकार समिति को भेज दी जाए ताकि सांसद अपना बचाव कर सके। लेकिन दो कमेटी है, एक विशेषाधिकार कमेटी जो प्रिविलेज कमेटी है वो अलग है, दूसरी आचार समिति है यानी Ethics Committee, ये दूसरी है। अभी जो मामला है वो Ethics Committee के सामने है, न कि विशेषाधिकार समिति के सामने। तो क्या है Ethics Committee? Ethics Committee के सदस्यों की नियुक्ति अध्यक्ष करते हैं यानी लोकसभा के अध्यक्ष, और एक साल के लिए नियुक्ति की जाती है फॉर वन ईयर। उन्नीस सौ छियानवे में दिल्ली में जो पीठासीन अधिकारियों के सम्मेलन में पहली बार लोकसभा और राज्यसभा के लिए नैतिक पैनल बनाने का एक आइडिया आया था 96 में, जब प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स का एक कॉन्फ्रेंस हुआ था 1996 में। उस समय उपराष्ट्रपति के आर नारायणन थे यानी राज्यसभा के सभापति। सभी सदस्यों के नैतिक और नैतिक आचरण की निगरानी करने और इन्हें और जो संदर्भित कदाचार का मामला है उसकी जांच के लिए 4 मार्च उन्नीस सौ संतानवे को उच्च सदन यानी राज्यसभा की आचार समिति का गठन किया। ये 97 में कॉन्फ्रेंस छियानवे में हुई। लोकसभा में संतानवे में सदन की विशेषाधिकार समिति के एक अध्ययन समूह ने एक आचार समिति के गठन का सिफारिश किया, लेकिन इसे लोकसभा द्वारा नहीं लिया जा सका। तेरहवीं लोकसभा के दौरान विशेषाधिकार समिति ने अंततः एक आचार समिति के गठन की सिफारिश की। नव विशेषाधिकार समिति के सिफारिश पर ही Ethics Committee बनी। दिवंगत अध्यक्ष जीएमसी बालायोगी लोकसभा के स्पीकर थे। इन्होंने 2000 में एक तदर्थ आचार समिति का गठन किया, जो 2015 में सदन का अस्थायी हिस्सा बन गई। अब शिकायत की प्रक्रिया क्या है, कैसे शिकायत कर सकते हैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के खिलाफ? कोई व्यक्ति किसी सदस्य के खिलाफ किसी अन्य लोकसभा संसद के माध्यम से कथित कदाचार के सबूत और एफिडेविट के साथ शिकायत कर सकता है कि शिकायत झूठी, तुच्छ या परेशान करने वाली न हो। यानी एक एफिडेविट देना है और कोई भी व्यक्ति कर सकता है, लेकिन कोई व्यक्ति शिकायत डायरेक्टली नहीं करेगा, उसको किसी अन्य मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के माध्यम से शिकायत करवाना होगा। यदि सदस्य स्वयं शिकायत करता है तो शपथ पत्र की आवश्यकता नहीं है। यानी कोई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है वो शिकायत करता है, जैसे अभी महुआ के मामले में निशिकांत दुबे ने कहा है, तो इनको एफिडेविट की जरूरत नहीं है। लेकिन कोई आम पब्लिक है वो शिकायत करता है तो वो शिकायत में एक एफिडेविट चाहिए और किसी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के माध्यम से शिकायत करना होगा। अध्यक्ष किसी सांसद के खिलाफ कोई भी शिकायत समिति को भेज सकता है। समिति केवल मीडिया रिपोर्टों या विचाराधीन मामलों पर आधारित शिकायतों पर विचार नहीं करती। किसी शिकायत की जांच करने का निर्णय लेने से पहले समिति प्रथम दृष्टया जांच करती है कि शिकायत उसमें कितना दम है और शिकायत का मूल्यांकन करने के बाद सिफारिश करता है। समिति अपनी रिपोर्ट सीधे अध्यक्ष को देती है। जैसे एथिक्स कमेटी वर्तमान में है महुआ के खिलाफ, तो ये जो रिपोर्ट देगी सीधे स्पीकर लोकसभा को जाएगी। जो सदन में पूछता है कि क्या रिपोर्ट पर विचार किया जाना चाहिए, यानी लोकसभा में एथिक्स कमेटी के रिपोर्ट पर चर्चा होगी, वोटिंग होगी, रिपोर्ट पर आधे घंटे की चर्चा का भी प्रावधान है। विशेषाधिकार समिति के साथ ओवरलैप, मैं बताया दो समिति है, विशेषाधिकार समिति यानी प्रिविलेज कमेटी अलग है, आचार समिति यानी एथिक्स कमेटी ये अलग है। आचार समिति विशेषाधिकार समिति का कार्य अक्सर ओवरलैप लगता ओवरलैप करता है, यानी दोनों एक तरह से विशेषाधिकार भी है, ये स्पेशल जो राइट है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का। एथिक्स कमेटी लगभग लगभग लगता है कि ओवरलैपिंग है। किसी सांसद के खिलाफ भ्रष्टाचार का आरोप किसी भी निकाय को आप भेज सकते हैं, मतलब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट अगर करप्शन का मामला है, ऐसा मामला विशेषाधिकार कमेटी को भी जा सकता है, ऐसा मामला एथिक्स कमेटी को भी जा सकता है। लेकिन आमतौर पर अधिक गंभीर आरोप विशेषाधिकार समिति के पास भेजे जाते हैं। अब विशेषाधिकार समिति का कार्य क्या है भाई? तो संसद की जो स्वतंत्रता है, अधिकार है और गरिमा है, इसकी रक्षा करना है। इन विशेषाधिकारों का आनंद व्यक्तिगत सदस्यों के साथ साथ संपूर्ण सदन को भी मिलता है। विशेषाधिकार के उल्लंघन के लिए एक सांसद की जांच की जा सकती है। किसी गैर सांसद पर भी सदन के अधिकार और गरिमा पर हमला करने वाले कार्यों के लिए विशेषाधिकार के उल्लंघन का आरोप लगाया जा सकता है। अब आचार क्या है? आचार समिति कदाचार की जांच करती है, है ना, और उन बातों पर विचार कर सकती है जिनमें सांसद शामिल हो, तो ये इंपॉर्टेंट है। तो विशेषाधिकार समिति, कदाचार समिति, बहरहाल ये चर्चा में है क्योंकि महुआ मोइत्रा इनको पैसे लेकर लोकसभा में कई सेशन के दौरान अडानी पर क्वेश्चन करने का आरोप है। इकसठ प्रश्न में पचास प्रश्न इन्होंने अडानी पर किया और ये क्वेश्चन उन्होंने स्वयं क्राफ्ट नहीं किया, जैसा कि आरोप है। इन्होंने अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड लोन पर दे दिया और कहा जा रहा है कि दुबई से लॉगिन किया गया है। कितना गंभीर आरोप है भारत के लोकतंत्र के लिए, और ऐसे लोग चुनकर आ जा रहे हैं। अगर ये आरोप सही है तो क्या आरोप मतलब बहुत ही गंभीर आरोप है ये। तो देखिए क्या फैसला होता है, क्योंकि इन चीज़ों की जांच होने वाली है। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।